गुंजन आँख बंद किए शिखर के हाथ से अपनी मांग में सिंदूर भरने का इंतज़ार कर रही थी, मगर शिखर के हाथ कांपते चले जा रहे थे। भर भी दो भाई भाभी की मांग, ये तो सिर्फ़ मांग भरना है। सोचो, जब मांग पूरी करनी हुई तब क्या हाल होगा फिर? भाभी, आप तो नौ लखा हार से कम कुछ मांगना ही मत। <laughs> बदमाश, शिखर जी, आपकी अपनी ही तो हूँ, भर दीजिए ना मांग।
कैसे भर दूँ? आप मेरी होकर भी मेरी नहीं कहलाओगी। कल जब आपको सब याद आ जाएगा तो आप ही मुझसे अधिक नफरत करोगी गुंजन जी। हे ईश्वर, तेरे दर पर खड़ा होकर ये छल कैसे करूँ मैं? तू अगर मुझे सुन रहा है तो ये छल होने से रोक दे। कुछ कर कान्हा, कुछ कर।
तभी दरवाजे पर खटखट होती है और सब पलट कर देखते हैं। शिखर घबराकर हाथ से सिंदूर की डिब्बी छोड़ देता है और वो फर्श पर गिरने वाली होती है। ये देख गुंजन ज़ोर से चिल्लाती है। नहीं, मेरा सिंदूर, नहीं! और झट से अपना सिर सिंदूर के नीचे कर लेती है और गुंजन की मांग में सिंदूर बिखर जाता है। आखिर चलिया कान्हा ने अपनी लीला रच ही दी थी। गुंजन की आँखें खुशी से छलक जाती हैं और वो मुस्कुराकर शिखर को देखती है और उसके पाँव को छूने लगती है।
ये क्या कर रही हैं आप? आप बड़ी हैं मुझसे, बहुत बड़ी।
क्या बड़ी? अरे बेटा, हमारा शिखर औरों जैसा नहीं है, वो संस्कारों से भरा लड़का है। ऐसा पति जो पत्नी को बड़ा मानता है और खुद को छोटा। सच में मुझसे ज़्यादा भाग्यशाली तो कोई नहीं होगा।
और मुझसे ज़्यादा दुर्भाग्यशाली भी।
हेलो, किसी को मुझे अंदर बुलाने का इरादा है भी या नहीं? अरे अरे बिटिया, आ तो। नहीं मासी, मैं तो बस देख रही थी ये स्टार प्लस के सीरियल असली ज़िंदगी में कैसा लग रहा है। और ये हमारे छोटे ने शादी कब कर ली? कल तक तो कुवारा था। हाँ ओहो, शिवानी दीदी व्हाट अ सरप्राइज़ आज ही भाभी की तबीयत ठीक हुई है और आज ही शिवानी दीदी भी आ गई। भाभी ये शिवानी दीदी है, मेरी मासी की बेटी।
और मेरी सबसे अच्छी दोस्त भी।
शिखर जी, ये सब आपका परिवार है तो मैं इनको पहचान क्यों नहीं पा रही? इनको तो क्या मैं खुद को ही नहीं पहचान पा रही। चुलबुल मौके का फ़ायदा उठाकर शिवानी को कोने में ले जाकर सब बताने लगती है। दीदी, आप ही ऐसा जताइए कि गुंजन को आप जानती हैं, भाई इससे बहुत प्यार करता है। ओह, इश्क में हम तुम्हें क्या बताएँ किस कदर चोट खाए हुए हैं। <laughs> सच में छोटू तो बहुत बड़ा हो गया। शिवानी गुंजन को सहलाती है। हम मिले हैं पहले भी, जब तुम अस्पताल में बिस्तर पर बेहोश पड़ी थी तभी मैं वहीं बैठी थी, तुम्हारा सिर सहलाती हुई। तो इतना क्यों परेशान हो रही हो? ये सब तुम्हारे अपने ही तो हैं, इनसे कैसी उलझन। और हाँ, एक बात पर विश्वास करो, ये चारों लोग शिखर, चुलबुल, मासा, मासी, ये तुम्हारे चार पिलर हैं। इनके रहते तुम्हें कोई भी खरोच भी नहीं लगा सकता, कभी नहीं। शिवानी की बातों में इतना विश्वास खुला था कि गुंजन का सब डर दूर हो गया और वह शिवानी को गले लगाती है।
शिखर अपने कमरे में चला जाता है और वहाँ मायूस होकर बैठ जाता है। शिवानी उसे बेचैन देखकर उसके पास आती है। क्या हुआ भाई? तुम्हारे मन में आखिर चल क्या रहा है?
बहन, मुझे सही गलत कुछ समझ नहीं आ रहा। जिस दिन गुंजन को सब याद आ जाएगा और वो जानेगी कि वो मेरे साथ मेरे ही कमरे के बिस्तर पर सोती थी तो वो मुझसे घृणा करेगी और मुझसे ज़्यादा खुद से घृणा कर बैठेगी। वो अपने मांग के सिंदूर के लिए बहुत ईमानदार लड़की है। वो किसी गैर मर्द के साथ रुकने वाली बात जानेगी तो कहीं वो खुद को खत्म ना कर ले। मैं फंस चुका हूँ दीदी।
तो उसे छोड़ आओ किसी जगह फिर से। अंधेरा कुआँ ही सही, मगर आखिर है तो उसका अपना घर, उसका ससुराल।
नहीं दीदी, नहीं। वो ससुराल घर नहीं, वो कसाई खाना है, जहाँ पर बहू लड़की ना होकर मोटे गोश्त वाली बकरी होती है, जो जब तक अपना मांस बेचकर पैसा देगी, तब तक काम की, और जैसे ही मांस खत्म, पैसा खत्म, हड्डियों की तरह उसे कचरे में फेंक दिया जाता है। गुंजन जी के साथ ऐसा ही किया। आपने देखा था ना बाहर उन्हें? इधर आइए एक बार।
शिखर शिवानी का हाथ पकड़कर उसे दरवाजे के पास लाकर बाहर खड़ी गुंजन को देखने के लिए कहता है।
दीदी, एक बार देखो उस लड़की को। लग रहा है तन से साड़ी नहीं, दुनिया भर के दुख लिपटे हो। उसके कोमल हाथों को देखो, जहाँ एक हमसफर का हाथ मिलना चाहिए था, वहाँ बस चूल्हा चौका ही मिला। उसकी नरम नाजुक कलाइयाँ, देखो कैसे चूड़ियों से खनक रही हैं। मगर वहाँ केवल कलाई मरोड़ने के निशान पड़े रह गए। उसके माथे की बिंदी उसे सबसे सुंदर बनाती है, पर वहाँ चिपक गया दुर्भाग्य। जी करता है दीदी उसकी आँखों का काजल बनकर उसे पूरी दुनिया की नज़र से बचा लो। मगर मैं बस उसके जीवन का कालिक बनकर रह गया और मैं नहीं चाहता कि वो कालिक मेरी गुंजन जी को बदनाम करे।
इधर देखो, मेरी गुंजन भी कहते हो और इश्क जताने का हक भी नहीं रखते। क्या हुआ अगर वो इस गुजरी ज़िंदगी में तुम्हारी होकर नहीं रही? क्या हुआ अगर उसे पिछली ज़िंदगी में सिर्फ़ दुख मिला, पर अब तो सुख मिल सकता है ना? तो फिर डर कैसा? मैं जानती हूँ, तुमको डर ये है कि कहीं तुम भी उसके लिए एक बुरी कहानी ना बन गए तो? तुम डरते हो कि प्यार की जगह गुंजन तुमसे नफरत तो नहीं कर बैठेगी। तुम डरते हो उसे पाकर फिर खोने से, इसलिए तुम पाना ही नहीं चाह रहे हो, है ना शिखर? यही डर है ना तुम्हारा? शिवानी के मुँह से हर किस्म का सच सुनकर शिखर के मन का दरिया बाहर बह पड़ा था।
हाँ यही डर है मेरा। अभी वो मेरी नहीं है, पर अगर वो मेरी बन गई तो फिर मैं उन्हें खो नहीं सकूँगा, नहीं जाने दूँगा कहीं, चाहे उसके लिए मुझे दुनिया को आग लगानी पड़े या खुद को। फिर हम हमेशा साथ ही रहेंगे परछाई की तरह। मैं फिर उन्हें खो नहीं सकूँगा, नहीं खो सकूँगा, नहीं खो सकूँगा, नहीं।
शिखर, खोने या पाने के लिए क्यों प्यार करना? तुम सिर्फ़ जीने के लिए प्यार करो ना, प्यार देने के लिए प्यार करो, ज़िंदा रहने के लिए प्यार करो। दरवाजे पर एक और खटखट और मयंक भी वहाँ आ जाता है।
ओ, तो गुरु ज्ञान हासिल कर रहे हो साले साहब।
शिवानी मयंक के पास जाकर उसका चेहरा सहलाती है। शिखर, तुम्हें मेरी और मयंक की कहानी पता है? शायद तुम ठीक से जानते नहीं हो। और क्या आप क्या आप जानते हैं शिवानी और मयंक की कहानी क्या थी?
उनके विवाह की कहानी नहीं जानते ना? या शायद हमें भूल गए लगते हो। वो एक ऐसी कहानी थी जिसने मरी हुई शिवानी के शरीर में सांस डाल दी थी। करोड़ों लोग अभी तक उसे देख चुके हैं। तो आप क्यों पीछे हैं? नए किरदारों के आ जाने से पुरानों को नहीं भूलें। रंग बदलते ज़रूर हैं, मगर पुराने रंगों को भूलना नहीं चाहिए। जाइए, अभी जाकर देखिए हम दोनों की कहानी विवाह, क्योंकि किसी रिश्ते में मरकर फिर से जिया कैसे जाता है, ये आप उस कहानी में देख सकेंगे, और उसके लिए आपको यमुना पार जाने की भी आवश्यकता नहीं है। बस यहीं इसी चैनल पर देखिए विवाह, एक सामाजिक कहानी, केवल love City. मयंक को शिवानी सारी दास्ता सुना देती है।
शिखर, तुम जहाँ खड़े हो, मैं भी वहीं खड़ा था। किसी और की अमानत से दिल लगा बैठा था। और ये जिससे मैं प्यार करता था, इसको लगने लगा कि मैं एहसान कर रहा हूँ।
मगर फिर भी मयंक रुका नहीं। मैं क्या सोचती हूँ, लोग क्या सोचते हैं, घर वाले क्या सोच रहे हैं, ये सब साइड करके उसने सिर्फ़ इतना जाना कि उसका काम सिर्फ़ मुझे प्यार करना है, बदले में प्यार की उम्मीद करना नहीं। मैं भी डरी रहती थी, कदम आगे बढ़ाने से सहम जाती थी, मगर कहीं पहुँचने के लिए कहीं से निकलना तो पड़ता ही है ना। शुरुआत तो करनी ही पड़ती है। कदम बढ़ाने से डरने लगोगे तो तुम वहीं खड़े रह जाओगे। और फिर हम दोनों ने लंबी उलझन से निकलकर एक दूसरे की ओर कदम बढ़ाए और पहुँच गए विवाह के मंडप तक। शिखर को शिवानी की बात समझ आती है। गुड लक नहीं कहूँगी, क्योंकि मोहब्बत करने वाले लोग अपना लक खुद चुनते हैं। तुम भी कुछ सुंदर चुनाव ही करोगे। मुझे मेरे भाई पर पूरा विश्वास है। अब तुम और मयंक बात करो, मैं मासी के पास जाती हूँ। शिवानी बाहर जाती है और गुंजन के पास खड़ी हो जाती है। खुश हो तुम गुंजन? हाँ बहुत। बस डर है एक अजीब सा कि कहीं ये कोई सपना तो नहीं जो आँख खुले और सब ओझल। हाँ दीदी, आपको कैसे पता? यही डर लग रहा है। अच्छा, पर इस डर भरे सपने के बीच तुमको सबसे बड़ा सच क्या लगता है वो बताओ। गुंजन ये सुनकर मुस्कुराती है और सिंदूर की डिबिया मुट्ठी में थामती है। इस पर सब सपना हो सकता है पर ये नहीं, सब ओझल हो सकता है पर ये नहीं, सब छूट सकते हैं पर ये नहीं। मुझे विश्वास है कि मैं नींद में हूँ या जागी हुई हूँ, हर जगह मेरे पीछे शिखर खड़े होंगे। पता है दीदी, मुझे उनके साथ बहुत महफूज महसूस होता है। शिवानी हंसकर गुंजन का चेहरा सहलाती है। बस ये विश्वास काफी है, दोनों की जोड़ी बनी रहे।
चलो शिखर, आज के लिए इतना काफ़ी है। मुझे लगता है तुम्हें हमारी बात ज़्यादा सुनने की बजाय अपने रास्ते खुद बनाने चाहिए। बाकी हिम्मत तो तुम्हें खूब है ही। अपने प्यार को बिकने से बचा लिया, इससे बड़ा और क्या सबूत होगा। मगर वीर, तुम बढ़ते चलो, मंजिल तुम्हारे सामने है। थैंक यू जीजू, जल्दी मिलते हैं।
शिवानी और मयंक जाने लगते हैं।
एक बार फिर से याद दिला दे इन्हें।
क्यों नहीं, ये चेहरे याद रखना दोस्तों, और विवाह कहानी को बार बार प्यार देते रहिए। नई कहानी आती रहेगी, मगर पुरानों को भूलना नहीं है। जल्द ही फिर से मिलते हैं। Love you all.
दीदी ने सही कहा, मेरा कर्म गुंजन जी का ख्याल रखना है। बस मुझे मेरी मर्यादा नहीं भूलनी चाहिए।
हमारे दरमियान जो दूरियाँ आई हैं उसकी वजह तो नहीं जानती, मगर एक पत्नी हमेशा अपने पति की ही रहेगी, वो भी पूरी की पूरी, मन से भी और तन से भी। आज रात मैं ये तन की दूरियाँ ही मिटा दूँगी शिखर जी। गुंजन खुश होकर बेडरूम में चली जाती है। तभी टिंग की आवाज़ आती ही उधर से मैसेज आता है। चुलबुल के लिए मैसेज, हेलो सिस्टर। ये पढ़कर चुलबुल के तन बदन में आग लग जाती है और वो भड़क कर उसे अपनी एक सुंदर हॉट फ़ोटो भेजती है। सिस्टर, क्या बोला तुमने? ये लड़की तुमको बहन जी लगती है क्या? सोफे पर बैठा प्रतीक अपना वही छल करने वाला चाम यूज़ करता हुआ चुलबुल के मैसेज पढ़कर हंस रहा था। वह चुलबुल की फ़ोटो जूम करता है और उसे चूमता है।
अब आएगा मज़ा। I just love hot rich girls. <laughs> Sister.
अब कहानी का ट्रैक फिर से बदल रहा है। रिश्तों का एक नया रंग घुल रहा है। क्या चुलबुल प्रतीक का शिकार बन जाएगी या बचेगी? जानने के लिए देखते रहिए Rang Badlte Rishte केवल Love City पर। Thanks for watching. चुलबुल अपने कमरे में बिस्तर पर पड़ी पड़ी अपना फ़ोन चला रही थी। शिवानी दीदी की भी कहानी सेट हो गई। भैया भी महान love story बनाने का इंतज़ाम में लगा है। सब कहीं ना कहीं सेट है। और एक मैं हूँ कि बस कैंगरू की तरह उछल ही रही हूँ, मगर कोई ढूंढ ही नहीं पा रही हूँ। और तभी चुलबुल की स्क्रीन पर नोटिफिकेशन आती है, जिस पर लिखा था वन मैच फाउंड। चुलबुल की आँखों में तारों जैसी चमक थी और वो जैसे ही नोटिफिकेशन खोलकर देखती है और स्क्रीन पर प्रतीक जी की फ़ोटो आती है, जिसका नाम था मिस्टर पीके। हम्म मिस्टीरियस नाम है पीके। क्या मतलब होगा पीके का? कहीं प्रेम कुमार तो नहीं, या फिर पोंगा कुमार, या फिर पानाराम कुमार, या फिर पलटा कुमार। <laughs> जरा फ़ोटो तो देखो इसकी। और चुलबुल स्क्रॉल करके प्रतीक की फ़ोटो देखती है, जिसमें उसने एक ऐसे शरीफों वाली और स्मार्ट फ़ोटो डाली हुई थी। हम्म हम्म दिख तो ज़बरदस्त रहा है। अरे चुलबुल कंट्रोल, ये तो सिर्फ़ डेटिंग आईडी है, क्या पता असली में ये कौन हो कैसा हो। नाम भी तो देख पीके। वैसे इसकी प्रोफ़ाइल पर लिखा क्या है वो देखती हूँ। नाम पीके, काम बड़ा बिजनेसमैन, परिवार में माँ बाप बहन और खुद, बस। हम्म स्टेटस इसका सिंगल है। ओके, तो मिस्टर बैचलर है, रिच भी है, तो मैच तो हर तरह से हो रहा है। अब जरा मैसेज आ जाए तो देखो बात करने में कैसा है। वैसे भी मैं तो लड़की हूँ, मैं क्यों पहले मैसेज करूँ, मैं तो भाव खाऊँगी। <laughs>